कांग्रेस संसदीय दल की बैठक में पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी ने मोदी सरकार पर जमकर हमला किया। सोनिया ने कहा कि BJP बंटवारे की राजनीति कर रही है, लेकिन कांग्रेस उसका मुकाबला करेगी। सोनिया ने कहा कि जब से नई सरकार ने सत्ता संभाली है, तब से देश में सांप्रदायिक हिंसा की घटनाएँ बढ़ी हैं। उन्होंने कहा कि NDA सरकार के पास अपनी कोई पॉलिसी नहीं है और वो यूपीए सरकार के कामों को ही आगे बढ़ाकर उनका श्रेय लूट रही है। सांसदों को संबोधित करते हुए सोनिया ने कहा कि अभी भी कई राज्यों में हमारी सरकार है। सोनिया ने पार्टी नेताओं को लोगों के बीच जाने और उनसे संपर्क साधने की बात कही है। बैठक खत्म होने के बाद लोकसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि वो लोकसभा में सांप्रदायिक हिंसा बिल पर चर्चा कराने की मांग करेंगे और जो कि हमने आवाजें यहाँ पे थोड़ी देर पहले सुने भी, यहाँ पे लगातार मांग है इस बिल पर चर्चा की।
मुझे लगता है कि उनके जो सलाहकार है वो बहुत गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। जब से मोदी जी की सरकार आई है, देश में जातीय दंगों का ग्राफ नीचे आया है। उत्तर प्रदेश में जो हो रहा है उसके लिए मोदी सरकार जिम्मेदार नहीं है।
सोनिया गांधी जी और उनकी पार्टी के लीडर्स ने 2014 से कोई सबक सीखा नहीं है। उनको आज भी लगता है कि वोट बैंक की राजनीति करें, कम्युनलिज्म को की बातचीत करें, उससे उनको वोट मिलेगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने एक सकारात्मक विचार रखे जो कि है विकास के, और आज पूरा देश इस विकास के मॉडल पे वोट डाल रहा है। और सोनिया गांधी जी इसको समझ नहीं पा रही हैं, ना उनकी पार्टी समझ पा रही है।